गुजरात के स्यम का अयोधिया दौरा अयोधिया पहुँचे स्यम घुपेदरुपटीर राम लला के दर्शन पूजन करेंगे देखे राम लला के प्राण प्रतिष्ठा के बाद लगतार दिगजों के अयोधिया पहुचने का सरसला जारी है और यह तस्वीर गुज़वात के स्वीत आयोध्या पहूंचे हैं रामलला की दर्शन पूजन करते वे नजरायें की 22 जनवरी को रामलला की प्राण प्रोटिष्ठा की कई थी पुरे विद्विधान के साथ लंबे इंतिजार के बाद राम लला की प्राण प्रतिष्टा और अयोध्या की तस्वीर भी आपने देखी किस तरह से विद्धता भव्व्यता राम लला की प्राण प्रतिष्टा को लेकर जलक रही थी और राम लला के दर्शन पूजन करने के लिए लगतार दिगजों के पहुंचने का सरसला जारी है तो गुजरात के CM भी आयोधिया पहुंचेंगे आयोधिया पहुंचेंगे बुपेंद्र पतेल जिसके एक्स्क्लूजिव तस्वीर भारण 24 पर आप देख रहे हैं राम लला के दर्शन पूजन करेंगे और यह तस्वीर देखें जहां गुजरात के CM अयोधिया दौरे पहुंच चुके हैं और भुपेंद्र पतेल की एक्स्क्लूजिव तस्वीर अयोधिया पहुंचे है राम लला के दर्शन पूजन के लिए तो अयोधिया में राम लला के दर्शन पूजन के लिए लगतार दिगजों के पहुंचने का सिलस्रा जारी है बुक्ता इंतिजाम वहाँ पर किये गए क्योंकि राम लला की प्राण प्रतिष्टा के बाद लगतार आप तस्वीर देख रहे हैं युधिया से जो तस्वीरे निकल कर सामने आ रही है उस तस्वीरों में आप देख पाते होंगे कि किस तरसे भारी संक्या में हर दिन राम ल पूरे अयोध्या को बेहती खुबसूरत तरीके से सजाया गया था तरेता यूग की जलक नजरा रही थी और उसके बाद से लगतार काफी जादा भीड वहाँ पर पहुंच रही थी प्रधान मंत्री नरींट्र मोधी भी अपने सब बोधन के दौरान उन्होंने जिक्र किया था कि कुछ दिन रुक जाए उसके बाद तमाम जो लोग है वो दर्शन पूजन के लिए पहुंचे और अगर बात की जाए वहाँ पर सिवाई भी लगतार बढ़ाई जा रही है कि जो लोग वहाँ पर दर्शन पूजन के लिए पहुंच रहे एर कनेक्टिविटी की बात करे या ट्रीनों की बात करे तो इन तमाम सुविधा जो है वो लोगों को दी जारे की दर्शन पूजन के लिए अगर वो पहुंचे तो उन्हें तकलिफों का सामना ना करना पड़े और सुरक्षा विवस्ता की पुक्ता अंतिजाम किये गए क्योंकि राम लला के दर्शन करने के लिए पहुंचे हैं बुपेंद्र पटील गुजरात के सीम का अयोध्या दौरा और एक्स्क्रूजिव तस्वी भारट 24 पर आज गुजरात के मुख्यमंत्री श्री भुपेंद्र भाई पटेल के अध्यक्स्थान में गुजरात का पूरा कैबिनेट मंदल आज अयोध्या जा रहा है भगवान श्री रामलला जी के चरनों में वंदन करेंगे प्रात्ना करेंगे पूजा अर्चना करने का आज हमें भी अउसर प्राप्त होगा आज ये देश के लाखो करोडो भक्तों की और हमें भी अयोध्या जाने का अउसर प्राप्त हो रहा है